Very good morning students and welcome back to your English class. Yesterday we read a story, The Gingerbread Man. So today we'll do some exercise related to that chapter. तो कल हमने स्टोरी पढ़ी थी द जिंजर ब्रेड मैन की। सो, आज उससे कुछ book work कर लेते हैं। सो, यहाँ पे कुछ क्वेश्चंस दे रखे हैं। इन क्वेश्चंस को आपको मुझे वॉइस रिकॉर्डिंग में इनके आंसर सेंड कर, सेंड करने हैं मुझे। I talk. First question, do you like the gingerbread man? Why do you say so? क्या आपको जिंजर ब्रेड मैन पसंद आया? तो क्यों आया, और नहीं आया तो क्यों नहीं आया? मुझे रिकॉर्डिंग में सेंड करेंगे। What would you have done if you had met the gingerbread man? आप क्या करोगे जब अगर आप जिंजर ब्रेड मैन से मिले? अगर आपको कभी जिंजर ब्रेड मैन मिलेगा तो आप क्या करोगे? ओके, ये भी आपको रिकॉर्डिंग में सेंड करना है। I draw, draw your favourite scene from this story and write about it. Story में आपको कौन सा सीन, कौन सा पार्ट अच्छा लगा, उसकी पिक्चर आपको यहाँ पे ड्रॉ करनी है और उससे रिलेटेड आपको एक सेंटेंस यहाँ मेंशन करना है। आप उसके बारे में कुछ भी लिख सकते हैं जो आपने ड्रॉ किया है। Now move to next page, page number 95. This हमने ऑलरेडी किया हुआ है, बट एक बार डिस्कस कर लेते हैं। Fill in the blank, blanks fill करना है, चैप्टर से रिलेटेड ही है। One day the old woman baked a gingerbread man. Old woman ने क्या बनाया? Gingerbread man. While the gingerbread man was running he met a, जब जिंजर ब्रेड मैन भाग रहा था तो वो किससे मिला? अ काउ। तो आप यहाँ पे काउ भी मेंशन कर सकते हैं, रूस्टर भी मेंशन कर सकते हैं और, अ, इन्हीं से भागते भागते मिला था वो। Now see, cackle cackle said the, cackle cackle किसकी साउंड होती है? रूस्टर की। Cackle cackle said the rooster. The gingerbread man was, क्या था gingerbread man? That he could run so fast. वो इतनी तेज भागा इसलिए वो खुश था, was happy. Find the opposite of the following words from the story. Story में इन वर्ड्स के अपोजिट मेंशन किए हुए, ये वर्ड्स नहीं हैं, इनके अपोजिट वर्ड्स हैं। अपोजिट मीन्स उल्टे शब्द, या हम हिंदी में बोलते हैं उल्टे शब्द भी बोलते हैं और ग्रामर भाषा में बोलते हैं विलोम शब्द।
तो इनके हमें उल्टे वर्ड बताने हैं, अपोजिट वर्ड्स बताने हैं जो हम ऑलरेडी कर चुके हैं। डे, नाइट, है ना, अप, डाउन, इस तरह से हमने कर रखे हैं। सो आज कुछ और नए वर्ड्स हैं, उन्हें देख लेते हैं और कुछ पुराने ही रिपीटेड वर्ड्स हैं। यंग, यंग मीन्स जवान, जैसे मम्मा पापा और बड़े दीदी भैया लोग होते हैं, आंटी अंकल, यंग जवान। और ओल्ड, ओल्ड मीन्स बूढ़ा। बिग मीन्स बड़ा, उसका अपोजिट क्या होगा? स्मॉल, छोटा। सैड मीन्स दुखी, हैप्पी मीन्स खुश। स्लो मीन्स बहुत धीरे धीरे। फास्ट मीन्स तेजी, तेज। क्राई मीन्स रोना, क्राई का उल्टा क्या होगा? हंसना, लाफ। क्लोज मीन्स बंद, ओपन मीन्स खुला हुआ। Answer the following question. Name three animals from the story. Story में कौन से थ्री एनिमल्स थे, उनके नेम मेंशन करने, तो मैम ने यहाँ मेंशन किया हुआ है। काउ, रूस्टर एंड फॉक्स, मतलब गाय, मुर्गा और लोमड़ी। सो, आपने देखा मैंने पहला वर्ड कैप्स लिखा हुआ है और बाकी स्मॉल। कभी भी हम सेंटेंस स्टार्ट करते हैं तो फर्स्ट लेटर कैपिटल होता है और सेंटेंस जब भी फिनिश होता है तो एंड में लगाते हैं हम फुल स्टॉप। इसी तरह से आप लोगों को भी करना है। B, why was everyone chasing the gingerbread man? Chasing means मैंने आपको बताया था पीछा करना। तो क्यों सब लोग Gingerbread man का पीछा कर रहे थे? यस, yes, क्योंकि वो उसे खाना चाहते थे। Everyone was chasing the gingerbread man because they all wanted to eat him, क्योंकि वो सब लोग उसे खाना चाहते थे। Now move to next page, page number 96. C question. What did the gingerbread man say to everyone? Gingerbread man सबको क्या कह रहा था? सबको कह रहा था वो, run, run as fast you can, you can't catch me, I am the gingerbread man. वो कह रहा था भागो भागो जितनी तेज़ आप भाग सकते हैं, लेकिन मुझे पकड़ नहीं पाओगे, मैं क्या हूँ? Gingerbread man, मैं हूँ gingerbread man. D, who tricked the gingerbread man? Trick means, uh, uh, धोखा देना, धोखा देना या बरगलाना या चालाकी से कुछ गलत बात बोल जाना, दूसरे को बेवकूफ़ बना देना, ठीक है। So who trick the gingerbread man, किसने बेवकूफ़ बनाया Gingerbread man को? यस, फॉक्स ने। फॉक्स ने क्या बोला कि तुम इतने भी अच्छे नहीं हो कि मैं तुम्हें खा लूँ, है ना, उसने यही बोला।
सो, वो रिलैक्स हो गया कि मुझे तो ये नहीं खाने वाला है। और वो आराम से बैठ गया, उसने भागना बंद कर दिया। और जैसे उसने भागना बंद कर दिया तो क्या किया फॉक्स ने? He open his mouth and ate up the gingerbread man है ना? और उसने उसे खा लिया, बड़ा सा मुँह खोला और उसे खा लिया। So fox trick the gingerbread man तो किसने बेवकूफ़ बनाया? फॉक्स ने Gingerbread मैन को ट्रिक किया। Now practice at home some questions also are there narrate the story to your parents अब स्टोरी आपने रीडिंग कर ली है, जिन बच्चों की अभी कंप्लीट नहीं हुई है, वो स्टोरी को पहले कंप्लीट करेंगे। उसके बाद सैटरडे संडे अगर आज टाइम है तो पापा मम्मा को रीड करके नरेट करके सुनाएँगे स्टोरी को। सो, ज़रूरी नहीं एज it is आपको सुनानी है आप कुछ वर्ड्स इंग्लिश के लेके आप इंग्लिश में भी बोल सकते हैं जो सिंपल सिंपल वर्ड्स हैं जैसे gingerbread man ran away कि वो भाग गया। सो, इस तरह से स्टोरी को पेरेंट्स को सुनाएँगे। Next question go to a bakery near your house ask for name of different food item made there list them in your notebook. Okay. किसी बेकरी में अभी नहीं जाना है आपको, लेकिन कभी आप पहले गए होंगे बेकरी में या मम्मा पापा गए होंगे सो बेकरी में कौन कौन से फ़ूड आइटम्स होते हैं उनका आपको फ़ूड आइटम की लिस्ट बनानी है और अपने नोटबुक में लिखना है कि बेकरी में कौन कौन से फ़ूड आइटम्स होते हैं, बेक होते हैं। थर्ड क्वेश्चन आपको नहीं करना है, ठीक है। Okay, now move to next page, page number 97. These those, this is also your revision. These those भी हम पहले कर चुके हैं, यह भी आपका एक रिवीजन पार्ट है। Uh, let us see the usage of these those. Now fill in the given blanks with the these those. यहाँ पे fill up दिए हुए हैं, यहाँ पे आपको these and those mention करना है। ये हम लोग पहले कर चुके हैं। These those, these लगता है बहुत सारी चीज़ों के लिए जो कि आपके पास है <clears throat> एंड those लगता है जो आपसे दूर है। ऐसे ही ऐसे ही हमने this and that भी सीखा था। जो चीज़ आपके पास होती है और अगर वो एक चीज़ है तो हम this use करते हैं और अगर दूर है तो हम that use करते हैं। जब एक से कोई ज़्यादा चीज़ हमारे पास होती है तो these use करते हैं, जब एक से ज़्यादा चीज़ें हमारे से दूर है होती हैं तो हम those use करते हैं। So toys are kept on the shelf. Toys कहाँ रखे? शेल्फ में रखे हैं, लेकिन बच्चा जैसे पॉइंट आउट कर रहा है तो शेल्फ कहाँ है? दूर है, तो टॉयज दूर है उससे, तो यहाँ हम मेंशन करेंगे those. Those toys are, those toys are kept on the shelf. Second, caps belong to me. तो कैप्स कहाँ पे है इस बॉय के?
नियर है, सो जो चीज़ पास में होती है और एक से ज़्यादा है, कैप्स हैं, तो यहाँ हम यूज़ करेंगे दीज। यहाँ पे दोज, यहाँ पे these. These caps belongs, belong to me. Okay, are my mother's earring. ये मदर की इयरिंग है, उसके हैंड में ही है, तो यहाँ पे हम मेंशन करेंगे उसके पास है, तो these are my mother's earring. Mangoes भी पास में है इस मैन के, तो हम यहाँ लिखेंगे these mangoes are ripe. Okay, books are old. Books कहाँ पे हैं? इस बॉय से फार है ना, फार मीन्स दूर है, so will mention here those. Those books are old. So that's all for today. इतना ही वर्क है आपका, पेज नंबर 94, 5, 6, 7। सो कुछ भी डाउट हो आप मुझसे पूछ सकते हैं। ज़्यादातर इसमें कुछ भी हमने नया नहीं किया, बस चैप्टर से रिलेटेड जो क्वेश्चन आंसर्स थे वो हमारे लिए न्यू थे। और आपका एक क्वेश्चन नंबर 2 था जिसमें बेकरी में कौन-कौन से फूड आइटम्स होते हैं, वो आप अपने प्रीवियस नॉलेज के थ्रू लिखेंगे या मम्मी पापा से हेल्प ले सकते हैं। जो भी आपके घर में कभी कोई बेकरी गया हो तो उनसे पूछ सकते हैं। सो, ये आपका वर्क है, इसको करके आप मुझे सेंड करेंगे। और दीज दोज आपका रिविजन पार्ट है। टिल देन बाय बाय। और थोड़ी सी स्टोरी की भी रीडिंग करनी है। Okay bye.